Hi everyone, Mudit Amarnath this side. First of all thank you very much. जो पहला podcast था उससे 73% ज़्यादा ग्रोथ हमें सेकंड पॉडकास्ट में मिला है। For me every views, every comments, every likes that matters a lot. So आज के जो हमारे गेस्ट हैं, she is मिस श्वेता मिश्रा। वो किसी NGO से रिलेटेड नहीं है, किसी NGO के अंडर में नहीं है, बेसिकली इंडिपेंडेंट काम करते हैं and she helps poor people, mentally retarded, specifically women's के लिए। उनका एक दो वीडियो मेरे को दिखा सोशल मीडिया पे, so I just thought to call her and talk to her कि क्या डिफरेंस है working all alone and working with an NGO, और अभी Gorakhpur में किस लेवल पे क्या चीज़ें हैं क्या नहीं है। तो इसके बारे में काफ़ी कुछ बात करने को मिला है। जनरली जितने podcast जो लोग करते हैं, पॉडकास्टर जो हैं, वो they don't talk about, they talk about women empowerment, they talk about women safety, but अभी तक किसी ने women's हाइजीन से उस तरीके से बात नहीं की जो कि मैं बात करना चाह रहा था। And most probably I will be calling a gynaecologist also in coming podcast so that I can talk more deeply कि क्या प्रॉब्लम है अभी भी सोसाइटी में, कहाँ तक है चीज़ें, कैसी नहीं है। फ़िलहाल इनसे बात करने पे मुझे पता चला कि अभी भी मतलब जो आंकड़े बताते हैं कि 70% of women's they can not afford sanitary pads, और ये डेटा देख के मुझे बहुत शॉक्ड हो गया। And when I saw her photo, I mean her video, so I just thought कि ये स्पेसिफिकली वही बांट रही हैं और अपने पैसे से, कोई फंडेड नहीं, कोई कुछ नहीं है। So I just wanted to know कि भाई कैसे आप वो चीज़ कर रहे हो। सो आज का हमारा podcast इसी से रिलेटेड है। Hopefully you are going to like this. Don't forget to subscribe the channel अगर आप चैनल पर नए हो, पुराने हो तो शेयर कर देना और अपने कमेंट ज़रूर कर देना। मुझे अब कमेंट्स फाइनली आने लगे हैं, which is a very good thing. I really want to hear from you guys that what mistake I am doing, because अभी ये नया कैटेगरी मेरे चैनल पे, आपको पहले ही पता है कि ये ब्लॉगिंग चैनल था। So I really want you guys to listen this podcast and hopefully आप शेयर करोगे इस पॉडकास्ट को।
सो श्वेता, मैंने ना आपको Instagram से कनेक्ट करने का मेरे मेन रीज़न यही था कि मुझे एक्चुअली में जानना कि।
बहुत सारे NGO हैं अभी गोरखपुर पे, ठीक है।
हम्म।
सो एक तो आप जिस हिसाब से काम कर रहे हो, मैंने देखा है अभी भी इतनी बेसिक प्रॉब्लम है कि जहाँ पर sanitary pads are still very difficult, like public को मिल नहीं रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपने जैसे आप हमेशा बांटते रहते हो Sanitary Pads, आज के टाइम पे गोरखपुर में ये बांटना मतलब अपने आप में एक बहुत वो है कि अभी भी नहीं मिल पा रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
जैसे मैंने आंकड़ा जैसे देखा था ना, तो इट्स लाइक कि, uh, 70% अफोर्ड ही नहीं कर पाते हैं सैनिटरी नैपकिन्स।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आपका कितना फ्रीक्वेंसी रहता है, कितनी वुमेन्स को ऐसे बांटते रहते हैं, मतलब जब भी आप जाते हैं कितने हैं, कितने लोग को अभी भी नहीं मिलता है, they are still using clothes? Because मेरे को बात करना इस पर बहुत ज़रूरी था, बिकॉज ये टॉपिक जनरली कोई podcast के बारे में बात नहीं करता है।
हम्म। हम्म।
लाइक
आपने बहुत सही क्वेश्चन मुझसे किया, क्योंकि अभी गोरखपुर में फ़िलहाल ऐसी बहुत सारी महिलाएँ हैं जो सैनिटरी पैड नहीं ले पाती हैं। कहीं ना कहीं उनके अंदर एक है शर्म वाली भी चीज़ है कि मैं कैसे जाके सैनिटरी पैड को लूँ, और कहीं ना कहीं उनके पास, क्योंकि मैं बेस जो बेस बहुत गरीब लोग हैं उनके लिए मैं काम करती हूँ, तो उनके पास कहीं ना कहीं बस अपने खाने के लिए खर्चा है, सैनिटरी पैड के लिए नहीं है। उनको ये नहीं पता है कि वो जो यूज़ करती हैं उससे उनको कई तरह की बीमारियाँ हो सकती हैं। तो इसलिए मैं सोची कि क्यों ना मैं एक इस पे अवेयरनेस का प्रोग्राम रखूँ, जो मैं हमेशा उनके लिए अवेयर, अवेयर करूँ और उनको बताऊँ कि आपके लिए सैनिटरी पैड कितने ज़रूरी हैं। तो अभी तक तो मैंने बहुत सारे लोगों का मतलब ऐसा जागरूक किया है, और उसमें से बहुत सारी महिलाएँ हैं जो अब मेरी बात को समझी हैं और उसको फॉलो करना भी शुरू कर दी हैं।
तो मतलब ये अभी क्या एज ग्रुप होगा जो जिस जो अभी भी खरीद नहीं पा रहे हैं, और कहाँ पर किस एरिया में आप बांटते हो गोरखपुर में?
जो मलिन बस्ती होते हैं गोरखपुर में, मैं वहाँ पे सैनिटरी पैड को डिस्ट्रीब्यूट करती हूँ, और उसमें कोई एज का वो नहीं है, क्योंकि मैं जब भी जाती हूँ तो एक मैं लड़की होके भी जब उनसे ये सारी चीज़ों की बात करती हूँ तो वो लोग इतना शर्माती हैं, दुपट्टे से मुँह ढकना, फिर अपने हाथ से मुँह ढकना। तो मुझे ये लगता है कि जब एक लड़की से एक कोई इंसान इतना शर्मा सकता है तो ये दुकान पे जाके कैसे खरीद सकती हैं। तो हैं, उनको बहुत सारी चीज़ों का शर्म है, नहीं ले पाती हैं। और
मतलब शर्म भी है और पैसे का भी प्रॉब्लम है, दोनों प्रॉब्लम है, मतलब फाइनेंशियली उतना वो नहीं है, तो ये है।
हाँ, पैसे का भी प्रॉब्लम है। हाँ, हाँ, उनको
तो अभी आपके NGO में और क्या क्या होता है, मतलब आप और कैसे कैसे लोगों से मिलते हो?
जैसे मैं, मेरा मेन फोकस जो मेंटली वुमेन होती हैं, जो रोड पे घूमती हैं, उनके लिए काम है। मैं उन्हीं के लिए ज़्यादा फोकस करती हूँ, क्योंकि मुझे ये लगता है कि उनका कोई अपना नहीं है मेरे सिवा। बहुत सारे लोग हैं जो उनसे बातें करते हैं और जुड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन क्या होता है वो लोग डरते हैं उनसे बात करने में।
छूने की कोशिश करते हैं मतलब? छूने की कोशिश मतलब कैसे छूने के, क्या
नहीं, डरते हैं।
डरते हैं ना? अच्छा, मतलब नहीं वो सेफ है, मतलब जैसे आपने मुझे वैसे भी बता रहे थे कि जो Mentally Retarded हैं तो उनसे कोई प्रॉब्लम भी होती है उनको?
हाँ। हम्म। हाँ, मतलब उनको बहुत, जैसे जो मेंटली वुमेन है उनको बहुत सारी चीज़ों का फेस भी करना पड़ता है, और क्या होता है कि लोग उनसे डरते हैं कि मैं उन जा रही हूँ उनके पास या जा रहा हूँ तो ये मुझे हार्म पहुँचा सकती हैं, मुझे मार सकती हैं।
अच्छा, मतलब तो डरते हैं छूने से, मतलब हम डरते हैं छूने से।
हाँ, हाँ, हम डरते हैं, मतलब नॉर्मल जनता उनसे डरती है।
अच्छा, कि मतलब हम अगर जाएंगे तो वो दे माइट।
हाँ, वो हाँ, यस यस, ये सारी चीज़ें तो लोग उनके पास बैठना नहीं चाहते हैं, ऐसे लोगों के पास।
हर्ट वो ऐसा ये होता है।
और मैं जब जाती हूँ उन लोगों के पास बैठती हूँ, उनके बगल में बैठती हूँ, तो बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो मुझसे क्वेश्चन करते हैं कि आप क्यों उनके बगल में बैठ रही हो, आपका क्या है इनसे नाता, क्या करते हो आप। तो मैं मतलब मेरा कोई NGO तो है नहीं, मैं एज अ सेल्फ इस काम को करती हूँ।
मतलब आप सेल्फ जितना भी हो सकता है वो अकेले उस दम पे ही कर रहे हो आप।
हाँ हाँ, सेल्फ में।
तो एक बात बताना, जैसे जितने भी वुमेन्स जो Mentally Retarded होते हैं, तो कहीं पर आपने कहीं कोई सेक्सुअली असॉल्ट हुआ, कभी कुछ ऐसा कोई केस आया?
हम्म हम्म। हाँ, ऐसे मैंने दो तीन केसेस देखे हैं कि उनके साथ बहुत ही गलत किया जाता है। और जब दे, देखन देखने में और सुनने में दोनों में बहुत अंतर होता है। जब आप सामने से किसी औरत को ऐसे देख रहे हो तड़पता हुआ, तो आपको बहुत बुरा फील होता है। खासकर मैं भी एक लड़की हूँ, मैं इस चीज़ को फील कर सकती हूँ कि हम लोग नॉर्मल होके इस चीज़ों को लेके कितना वो होते हैं, तो वो तो कहीं ना कहीं मेंटली होती हैं, उस चीज़ को कितना वो फील ही नहीं कर पाती हैं। जब उनके साथ गलत हो रहा होता है तो वो, जैसे उनके साथ मतलब जो रिक्शे वाले होते हैं, जो कूड़ा बीनने वाले होते हैं, उनके साथ मतलब सेक्स करते हैं और फिर उनको ऐसे ही छोड़ देते हैं।
क्या गलत हुआ है?
और और क्या होता है, ऐसे दो केसेस मेरे सामने आए जो मतलब प्रेग्नेंट हुई, उनके बेबीज़ भी हुए। आज के डेट में एक तो अपने दोनों दोनों केसेस जो हैं अपने घर पे हैं वो लोग। लेकिन क्या होता है कि वो तो फैमिली अच्छी थी कि उनको एक्सेप्ट कर ली, बहुत सारी लोगों की फैमिली होती है जो एक्सेप्ट नहीं करती है उनकी। तो अ, क्या होता है कि बहुत बुरा लगता है उनको देख के कि ये क्या हो रहा है। लोगों को समझना चाहिए कि वो नॉर्मल लोग नहीं हैं, उनके साथ ऐसी चीज़ें नहीं करनी चाहिए।
नहीं नहीं, तो जैसे रोड पे जो आपने Mentally Retarded women's को देखा, तो उनके साथ जो केस हुआ है Sexual Assault का जो हुआ है, तो उस पर पुलिस ने एक्शन लिया?
हम्म। हम्म। हाँ हाँ। हाँ, लेते हैं, एक्शन लेते हैं, लेकिन क्या होता है कि अ, हर जगह तो कैमरा है नहीं, तो वो लोग जान नहीं सकते।
कोई प्रूफ नहीं भी है।
हाँ, कोई प्रूफ नहीं है तो वो लोग किसी पे ए, उंगली नहीं उठा सक उठा सकते। लेकिन फिर भी वो लोग ट्राई करते हैं, जितना उनसे हो पाता है वो लोग ट्राई करते हैं कि इनके लिए सेफ जोन देखा जाए। लेकिन फिर भी अभी हर जगह मैं देख रही हूँ उतना सेफ जोन नहीं है इन सब चीज़ों को लेके, और ना ही कोई कर पाएगा, मुझे ये लगता है, मैंने जो आज तक देखा है। क्योंकि जब एक नॉर्मल लड़की और नॉर्मल महिलाएँ सेफ़ नहीं हैं तो वो तो मेंटली हैं, तो वो कैसे सेफ़ हो सकती हैं। लेकिन मैं सभी से यही बोलना चाहूँगी कि इनके ऊपर इंसानियत दिखाएँ, ऐसा ना करें, क्योंकि ऐसा नहीं है कि कोई पागल है तो आप उसका फ़ायदा उठाओगे। वो भी इंसान है, उसको भी आप फील समझो, उसकी मजबूरी को समझो, क्योंकि उन वो ऐसे शौक से पागल नहीं हुई होती हैं। उनके उनको बहुत सारे हालात, बहुत सारी मजबूरियाँ इस जगह पे लाती हैं। कहीं ना कहीं उनके साथ टॉर्चर किया गया रहता है उनके फैमिली के साथ या हस्बैंड के साथ, या मतलब किस हर अलग अलग इसके तरीके हैं उनके टॉर्चर करने के। तो वो भटकते भटकते मतलब ऐसा होता है उड़ीसा से, उत्तराखंड से, अलग अलग जगह से मैंने देखा है मेंटली वुमेन को गोरखपुर में आते हुए। मैं जब इनसे बात करती हूँ तो वो तो पहले मुझे भी अपना नहीं समझती हैं, वो मुझे मुझे मतलब मारने की कोशिश करती हैं, फिर मुझे भगाने की कोशिश करती हैं। लेकिन क्या होता है, चाहे आप हो चाहे हम हो, आपसे कोई इंसान प्यार से बात करेगा तो आपको भी ये लगेगा कि मेरे लिए सेफ़ जोन है। तो उनको ये चीज़ फ़ील होता है। जब मैं उनसे बात करती हूँ तो उनको ये चीज़ फ़ील होता है कि ये मेरे लिए गलत नहीं है, ये मेरे लिए सही है। तो वही बाद में अपना दुख भी मुझे बताती हैं।
थोड़ा सा टाइम लगता होगा आपको।
हाँ, बहुत टाइम, मतलब कभी कभी क्या होता है ना कि वो आपको एक सेकंड में चीज़ें बता देंगे, कभी कभी होगा कि आपको एक साल लग जाएगा, कभी कभी ऐसा होगा छः महीने लगे, मतलब उसकी कोई टाइम नहीं है। वो मतलब उन हाँ हाँ जब हाँ कंफर्टेबली फील करती हैं तो सारी चीज़ें मेरे सामने खुल के बता देती
जब वो कंफर्टेबल आपसे फील करेंगे आपसे तब होगा वो। ये अभी भी होता है क्या कि मतलब स्टेशन पे लाके छोड़ देते हैं और फिर यहाँ गोरखपुर से मतलब कहीं भी स्टेशन पे छोड़ के आगे चले जाते हैं? तो आप फिर किन से कनेक्ट करते हो?
हाँ।
आप गोरखपुर अथॉरिटी से कनेक्ट करते हैं या वो जहाँ से आते हैं वहाँ से कनेक्ट करते हैं?
जहाँ से वो लोग आते हैं वहाँ से मैं कनेक्ट करती हूँ। क्या होता है कि बहुत बार मैं ऐसा की हूँ कि जो महिलाएँ अपने घर जाना चाहती हैं, जिनका जगह फिक्स है, जैसे जो मेंटली वुमेन है उनका जगह कुछ होती हैं जो घूमती रहती हैं उधर उधर चली जाती हैं, कुछ लोगों का अपना जगह फिक्स है कि जो वहाँ प्रॉपर रहती हैं, तो मैं उनसे बातें करती हूँ। वो अपने घर जाना चाहती हैं तो उनका एड्रेस निकलवाती हूँ, फिर आ, मतलब पुलिस से कनेक्ट करती हूँ जहाँ से वो हैं। तो बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जो मैंने जिनको घर भी अभी तक भे, मतलब भेज चुकी हूँ अपने तरफ से। तो मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि उनके लिए जितना बेस्ट हो पाए उतना करूँ। अभी जैसे एक धर्मशाले पे हैं, उनके लिए मैं हमेशा हर जब भी मैं उधर जाऊंगी तो उनकी हेल्प तो ज़रूर करूंगी। मैं इग्नोर करके नहीं जा पाती उनको। हाँ, बहुत जल्दी में हूँ तभी उनको इग्नोर करती हूँ, नहीं तो हमेशा उनकी मदद। और मैं उनसे कई बार पूछ भी चुकी कि आप कहाँ से हैं, आपका घर कहाँ है, तो वो अभी बताने के मतलब लग रहा है मुझे हालत में, क्योंकि बताती भी हैं तो अलग अलग जगह बताती है। मैं सर्च भी की, ऐसा कोई जगह नहीं है।
तो कोई लोकल अथॉरिटी गवर्नमेंट इनका ध्यान नहीं रखता है?
रखते होंगे, लेकिन मैं बहुत बार ट्राई की, मुझे नहीं उस तरह का रिजल्ट मिला, तो फिर मैं अब नहीं करती हूँ, क्योंकि मुझे ये लग हाँ, अब मैं मतलब खुद से ही इस चीज़ को करती हूँ फिर।
मिला। मतलब खुद से ही अभी जो ओके, तो अभी एक बात बताएं, कभी कोई ऐसा भी होता है कि humantrafficking का गोरखपुर में केस आया हो?
अभी तक तो मेरे नॉलेज में नहीं आया, हो सकता है आया हो लेकिन मेरे पास अभी नहीं आया।
अभी नहीं, आपके पास नहीं है। तो आपके पास जो केसेस आते हैं वो वैसे ही होते हैं, या तो लाके छोड़ देते हैं या तो कुछ कह सकते हैं।
हाँ, हाँ, हाँ।
दूसरे सिटीज़ में से भी आते हैं, जैसे कई और स्टेट से भी आते हैं लोग।
मतलब हाँ, अभी मतलब मैं गुजरात है, वहाँ पे चार ऐसे पेशेंट थे जो यहाँ यूपी के थे, तो वो लोग उनका मतलब लैंग्वेज जो था समझ नहीं पाते थे, तो ऐसे जैसे आपने मुझसे कनेक्ट किया इंस्टाग्राम के थ्रू, वैसे ही वो लोग मुझे इंस्टाग्राम के थ्रू जाने कि मैं एक social worker हूँ और जो यूपी के हूँ। तो वहाँ पे जब ऐसे केसेज आए, चार ऐसे केसेस थे, तो उनको उसका उनका लैंग्वेज नहीं समझ आया, तो वो लोग मुझसे कनेक्ट किए कि रात के एक बजे, मतलब एक केस था तो जो रात में एक बजे मुझे कनेक्ट किया गया। थोड़ा सा फैमिली का भी होता है कि क्यों एक बजे कॉल आया, मतलब कभी कभी चीज़ें फेस करनी पड़ती हैं। तो लेकिन मैं बोली कि देखती हूँ क्या है, तो पता चला कि एक अम्मा थी जो यूपी की थी और वो गुजरात पहुँच गई थी। तो फिर उनसे मैं बात की पूरी, उनका डिटेल है वो पूरा सब कुछ बताया।
कैसे पहुंच गए गुजरात?
ये भटकते भटकते मतलब अपने बेटे को खोजते हुए, उनका बेटा कहीं निकल गया घर से, आज तक उनको मिला नहीं, तो उनको ये लगा कि मैं अपने बेटे को खोज लूँगी। तो उम्र जब इंसान की ढल जाती है तो आप चाहे आप हो या हम हो, आज के ज़माने में फ़ोन हो गया है तो इंसान कंफर्ट जोन में हर जगह चला जा रहा है। नहीं तो आप हो या आप या हम में से कोई भी बाहर जाए और हम लोगों को वो चीज़ें ना मिले तो हम लोग भी कहीं ना कहीं थोड़े से पागल हो जाएंगे। मतलब हम मुझे समझ में नहीं आएगा कि कहाँ आ गए क्या है। तो उनकी उम्र बहुत ज़्यादा थी, मतलब साठ के ऊपर थी वो। तो वो ऐसे भटकते भटकते गुजरात पहुँची। गुजरात में एक सेंटर है, वहाँ पे उनको रखा गया। तो वहाँ से फिर मुझे कनेक्ट किया गया कि इनकी भाषा हम लोगों को समझ नहीं आ रही, वो बहुत ज़्यादा रो रही हैं और रात के एक बज रहे हैं, हम लोग क्या करें। तो मैं उनसे जब बात की तो उनको एक अच्छा फील हुआ कि कोई मेरे टाइप, अब मान लीजिए आप हैं हम हैं, आप मुझसे किसी और लैंग्वेज में बात कर रहे हो तो मुझे कंफर्ट जोन नहीं होगा।
वो लैंग्वेज बैरियर आ जाता है।
हाँ, तो और एक ना कहीं कहीं ना कहीं मुझे डर भी लगेगा कि सामने वाला क्या मुझसे बोल रहा है। तो दादी डर रही थी, तो फिर मुझसे जब बात कराया गया तो मैं जब उनसे बात की तो उनको लगा कि मेरा कोई अपना बोल रहा है। तो सारी सब कुछ सारी मतलब मतलब जो भी था।
मतलब वो ट्रेन से ही चलते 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 चली गई।
हाँ हाँ चली गई। तो फिर मतलब मैं मैं नहीं भेजी, वहाँ के लोग ही, मतलब मैं एड्रेस बताई, पुलिस से कनेक्ट की, सब कुछ उनका डिटेल निकला और वहीं के लोग, सेंटर के लोग उनको उनके घर भेजे, मतलब वो मतलब उनको घर भेज दिया गया फाइनली।
तो वापस आप उनको लाए तो क्या हुआ? मतलब
गोरखपुर की नहीं थी, मतलब ऐसा ज़रूरी नहीं था यूपी में कहीं के भी लोग हों तो मुझसे कनेक्ट करते हैं वो लोग, क्योंकि यूपी और गुजरात का लैंग्वेज थोड़ा सा अलग होता है, बहुत डिफरेंट होता है, लोग नहीं समझते वो, मतलब कहीं अब मुझे एग्जैक्ट नहीं याद आ रहा है क्योंकि पाँच छः महीने पहले की बात है, तो मुझे उनका घर नहीं याद आ रहा है कि वो कहाँ की रहने वाली थी।
अच्छा। हाँ बहुत डिफरेंट है। ओके तो ये जैसे सिर्फ वुमेन्स के साथ होता है या लड़कों के साथ भी ऐसा कुछ होता है?
नहीं नहीं, अ, अ, मैं, मतलब लड़कों के साथ भी होता है ये सब चीज़ें।
उनके साथ क्या मतलब कुछ बताइए आप।
अ, जैसे उस पे तो मैं बहुत ज़्यादा काम नहीं की हूँ क्योंकि मेनली मतलब मैं बताई कि हाँ वीमेंस पे है, लेकिन फिर भी मुझे कोई ऐसा मिलता है तो मैं हेल्प करती हूँ, लेकिन मुझे थोड़ा उन लोगों से बात करने में डर लगता है क्योंकि वो लोग थोड़े हाइपर ज़्यादा होते हैं और क- अ, मैं इस चीज़ को मानती हूँ कि मेरा भी अपना सेफ जोन है, तो मैं अपने सेफ जोन को रखते हुए फिर मैं तब बात करूँ, लेकिन उनको भी यही सारी चीज़ों का फेस करना पड़ता है।
वुमेन्स पे। हाँ।
बहुत सारे ऐसे लोग मिलेंगे जो दिखा दिखावा करते हैं, मतलब दिखावा मतलब कि वो पागल नहीं होते हैं लेकिन पागल बनने का एक्टिंग करते हैं इस टाइप का।
दिखावा मतलब? अच्छा।
तो क्या होता है इसी चक्कर में आजकल लोग गरीबों की फीलिंग्स को नहीं समझ रहे हैं।
नहीं तो वो क्यों ऐसा करते होंगे?
वो पैसे के लिए, पैसे के लिए या मतलब कि उनको लोग खाने पीने को दे दे, कमाने की ज़रूरत ना पड़े।
अच्छा। देखिए मतलब फिर आपके लिए तो बहुत डिफिकल्ट हो जाता होगा मतलब एक्चुअल में कौन पागल है या कैसे फाइंड आउट करूँ कैसे?
बहुत हाँ, बहुत डिफ़िकल्ट। मैं आपको एक केस भी बताना चाहूँगी।
हम्म।
एक बार मतलब मेरे बगल में एक मतलब छोटा भाई लगेगा, वो मेरे साथ गया, बोला दीदी मैं आपके साथ चलता हूँ। क्या चलो। तो ठंडी का मौसम था, ठंडी में मैंने तीस लोगों को ब्लैंकेट भी डोनेट किया। तो वो बोला कि मैं आपके साथ चलूँ, क्या चलो। तो गया वो मेरे साथ। तो मुझे बहुत सारे ऐसे केस मिल रहे थे, तो मैं मैं बोल रही थी कि ये इंसान मतलब ऐसा है, मतलब जिसको मैं दे, तो उसको वो कह रहा नहीं दीदी ये पब्लिक है, वो आई है ट्रेन लेने। तो हम क्या नहीं नहीं मैं जान रही हूँ ना, मुझे आठ साल हो गए इस फील्ड में काम करते हुए। तो जब मैं जाती थी और बात करती थी तो उस वो कहता था दीदी आप समझती कैसे हो कि कौन किसको ज़रूरत है किसको नहीं हो। क्या होता है आप जैसे इस फील्ड में हो तो आपको पता होगा कि मैं किसको बुलाऊंगा तो चीज़ें अच्छी रहेंगी, किसको बुलाऊंगा नहीं अच्छी रहेंगी। सेम मेरे साथ है कि मैं जब आठ साल से कर रही हूँ इस काम को, तो कहीं ना कहीं मुझे ये पता चल गया है कि किसको जेन्युइन हेल्प की ज़रूरत है और कौन फेक है, ये आपको ना थोड़ी देर बात करने के बाद पता चल जाएगा।
पता चल जाता है।
हाँ, तो मैं ऐसा नहीं कि बहुत लोगों को मैं देख रही हूँ आज के टाइम में समाज सेवा कर रहे हैं, अच्छी बात है, करना भी चाहिए, ऐसा मैं बिल्कुल नहीं कहूँगी नहीं करना चाहिए, लेकिन एक होता है कि आप रियल में समाज सेवा करना और एक होता है कि आप ऐसे ही कर रहे हो। तो मैं जाती हूँ तो डायरेक्ट कभी किसी की हेल्प नहीं करती हूँ कि मेरे पास है ले जाके दे दी। मैं उनसे बात करती हूँ, क्योंकि बात के दौरान मुझे पता चलता है कि सामने वाला सच में उसको ज़रूरत है मेरे सामान का कि वो उठा के फेंक देगा।
हम्म। राइट।
तो मैं पहले बात करती हूँ, उसकी बातों को समझती हूँ, फिर मुझे लगता है कि नहीं ये जेन्युइन है, फिर मैं उसको सामान दे के आती हूँ जो भी देना है।
उनके लिए आप क्या कहना चाहोगे जो लोग व्यूज़ के लिए सिर्फ वीडियो बना के करते हैं, वो एक बार आए दो बार आए, तो उससे क्या आप पे कुछ, आपके काम पे कुछ इफेक्ट पड़ता है या कुछ क्या?
बहुत इफ़ेक्ट पड़ता है, क्योंकि आ, मुझे लग रहा है कि मैं अपने खुद देख रही हूँ इस चीज़ों को कि जो अभी एक साल से दो साल से काम कर रहे हैं लोग, उनको मतलब एज अ उनका फॉलोअर्स भी बहुत हैं, उनको लोग सपोर्ट करने वाले भी हैं। जो ज़मीनी स्तर पे काम कर रहे हैं उनको लोग ना जानते हैं ना सपोर्ट करने वाले हैं। आपको मैं बता दूं, मैं आठ साल से कर रही हूँ, मुझे अभी एक साल या दो साल से लोग जानना शुरू किए हैं कि कोई श्वेता नाम की लड़की है जो इस काम को करती है। और वो भी क्यों, मैं सोशल मीडिया पे आई तब नहीं, मैं नहीं सोशल मीडिया पे आती तो लोग शायद मुझे नहीं जानते कि कोई श्वेता नाम की लड़की है जो लोगों के लिए इतना करती है। तो आ, बहुत सारे लोग हैं, मुझे ये लगता है कि आपको किसी की हेल्प करनी है तो किसी गरीब की करो ना, जो इंसान खुद कमा कमा रहा है उसकी आप क्यों हेल्प कर रहे हो?
हमारा
वो तो खुद एक रुपया अपने फैमिली के लिए कर रहा है।
मतलब चाहे वो रिक्शा वाला भी हो, चाहे वो कोई भी हो, मतलब वो कहीं ना कहीं अपनी अर्निंग कर ले रहा है।
हाँ, वो चाहे, हाँ हाँ, वही वही चीज़ एकदम नहीं कर पाते हैं।
आप उनकी करो जो एकदम ही मतलब डिसेबल हैं या कहीं पड़े हुए हैं,
हाँ वही मैं देखती हूँ लोग समाज सेवा कर रहे हैं तो जाके किसी रिक्शे वाले की मदद कर रहे हैं, नारियल पानी बेचने, आप उस इंसान की हेल्प करो ना जो ज़मीन पे बेच रहा है कुछ, उसकी आप रियल में हेल्प करना चाहते हो तो उसकी आप हेल्प करो, नहीं तो आपको बहुत ही है तो कोई गरीब इंसान है उसकी हेल्प करो। आप इसकी क्यों, हम मैं जब वीडियोज़ को देखती हूँ तो मैं ये कहती हूँ लोग उनकी ज़रूर उनको सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन मैं एक रियल काम कर रही हूँ, लोग उसको नहीं सपोर्ट कर रहे हैं। ठीक है, नहीं कर रहे हैं, मुझे उससे भी फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आप किसी जेन्युइन इंसान का हेल्प हेल्प करो। मुझे
मतलब जो खुद पे कुछ भी नहीं कर पा रहा है बस ये क्योंकि ये बात तो आपने ये तो आपने भी सही बोली कि मतलब अगर जैसे कोई रिक्शा वाला है, कोई नारियल पानी वाला है, वो तो वैसे भी अपना दिन भर का निकाल ही ले रहा है।
हाँ, कुछ भी नहीं कर पा। हाँ। हम्म। हम्म हम्म। वही वो मतलब मान लीजिए दिन भर में भी कम से कम 500 तो वो कमा लेता होगा, मैं मैं कम बता रही हूँ, वो 500 से ज़्यादा ही कमाते होंगे, लेकिन एक मैं बेस बता रही हूँ।
हम्म हम्म
तो एक गरीब के लिए 500 कम नहीं है, कहीं ना कहीं वो 500 कमा सकता है।
हम्म
तो मुझे ये लगता है कि मतलब जो रियल में गरीब हैं या जेन्युइन हैं उनकी आप मदद करो तो ज़्यादा अच्छा है।
हम्म
आप किसी की भी जाके बस एक वीडियो के लिए और फ़ोटोज़ के लिए मत कर दो। और हाँ, एक चीज़ मैं और बताना चाहूँगी, बहुत लोग बोलते हैं कि आप वीडियो क्यों बनाते हो, आप अच्छा काम कर रहे हो तो वीडियो क्यों बनाते हो।
हम्म हम्म
तो मैं एक चीज़ सबसे ये क्वेश्चन मैं यहाँ पे करना चाहूँगी कि आप फिर क्यों वीडियो बनाते हो, मतलब जो भी डांस कर रहा है, गाना गा रहा है, आप क्यों बनाते हो? आप भी तो इसीलिए बनाते हो कि लोग देखें मुझे, लोग सीखें कि आप किसी से कम नहीं हो।
तो जब मैं किसी की मैं एक वीडियो बना रही हूँ तो लोग का क्यों क्वेश्चन क्यों रहता है? बस ये मेरे लिए क्वेश्चन नहीं है, जितने भी समाज सेवी लोग हैं उनके लिए क्वेश्चन है।
उनको ये लगता है कि बेसिकली आप दिखावा कर रहे हो कि आप व्यूज़ और लाइक्स के चक्कर में आप वीडियो बना रहे हो, लेकिन मेरा ये मानना है कि अगर आप वीडियो बनाओगे नहीं तो अवेयरनेस फैलेगी कैसे?
हाँ। हाँ, दिखावा कर रहा हूँ। हाँ हाँ। बिल्कुल। हम्म। कैसे? अभी मैं आपको बता दूं, मुझे देख के कम से कम 20 से 30 लोग इस काम को शुरू कर दिए करना। तो मेरे लिए ये तो सबसे बड़ी बात है ना कि मेरे वीडियोस को देख के कोई 30 या 20 लोग भी इस काम को कर रहे हैं, चाहे एक भी बंदा कर रहा है, तो मेरे लिए तो बहुत बड़ी बात है कि मेरा वीडियो बनाना सार्थक हो गया।
बहुत अच्छी बात है, ये तो बहुत अच्छी बात है। हम्म, करेक्ट।
लेकिन है लोग, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बस चाहते हैं, और मैं पता है बहुत सारी चीज़ों को फेस की हूँ और बहुत सारी चीज़ें अभी भी फेस कर रही हूँ। कहीं ना कहीं आप मतलब अब इस चीज़ को मैं इस तरह नहीं कह, लेकिन है कि आप किसी काम को कर रहे हो ना तो आपको कोई सपोर्ट करने वाला नहीं, आपके मुंह पे सब सपोर्ट करेंगे आपको कि आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो, ठीक है, कभी ज़रूरत पड़ेगी मैं मदद करूँगा करूँगी, लेकिन आप रियल में कभी उससे हेल्प ले लोगे तो वो नहीं करेगा।
जब म- नहीं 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 करेगा।
और आपको लोग आपको बोलेंगे ठीक है मैं आपको वहाँ बुलाई बुलाऊंगी, आपको मैं बताऊंगी कि हाँ आप एक अच्छा काम कर रहे हो, लेकिन ज़रूरत पड़ने पर वो आपको नहीं बुलाएगा। और मुझे उस ये सब चाहिए भी नहीं, सीरियसली बताऊँ मुझे नहीं चाहिए, लेकिन मुझे ये लगता है फिर बोलना भी नहीं चाहिए, क्योंकि आप बोलते हो तो खुद एक नज़र में किसी के बुरे बन रहे हो, तो इससे अच्छा बोलो ही नहीं। तो आपका मेरा एक बाउंड भी अच्छा रहेगा कि चलो सामने वाला तो बस जेन्युइन रिश्ता रखा हुआ है मुझसे।
हम्म। तो आपकी फैमिली सपोर्ट करती है इसमें?
हाँ, मेरी इसीलिए तो मैं आज 8 सालों से इस काम को कर रही हूँ। फैमिली का सपोर्ट नहीं रहता तो शायद मैं इस काम को नहीं कर पाती।
तो और ये पब्लिक सोसाइटी नहीं बोलती है कि मतलब तुम अपना कुछ देखो या कुछ आगे बढ़ो, या जैसे बहुत कॉमन है कि भाई एज हो रही है शादी करो, ये करो वो करो, ऐसा कुछ आता है ऐसे आता है?
हम्म हम्म हम्म। न- बहुत सारी चीज़ें, बहुत लोग बोलते हैं कि क्यों नहीं तुम अपना खुद का करती हो। मैं जॉब भी कर चुकी हूँ, लेकिन मुझे जॉब में वो सुकून नहीं मिला। मैं इसी फील्ड में जॉब की हूँ। पहले तो शुरू में की थी तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से मुझे ये लगा कि यार क्या ही कर रही हूँ, पहले लगा।
हम्म।
लेकिन फिर मैं एक जब एक इंसान के अंदर बचपन से कोई चीज़ रहता है तो वो नहीं जा सकता है।
तो क्या डिफरेंस होता है एक सोशल वर्क इंडिपेंडेंट करने में और एक सोशल वर्क किसी NGO या किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंडर में करने में, क्या डिफरेंस आता है?
वो हम्म, हम्म। डिफरेंस ये है कि आप किसी के अंडर में कर रहे हो तो आपको उसके हिसाब से करना पड़ेगा।
हाँ। अच्छा,
उसके हिसाब से मतलब जैसे कि वो कहा दिन तो दिन, रात कहा तो रात।
वो भी तो हेल्प ही कर रहा होगा ना, तो क्या उसके हिसाब से डिफरेंस पड़ जाएगा?
हम्म। हाँ, वो हेल्प कर रहा है। क्योंकि अ, मुझे ये लगता है कि आप जब खुद से कर रहे हो ना तो जितनी इच्छाएं आप किसी के लिए कुछ भी कर सकते हो, लेकिन आप किसी NGO के NGO से जुड़ के कर रहे हो तो आपको वो जितना बोलेगा आपको उतना ही करना है, उससे एक्स्ट्रा करोगे तो आप उसके नज़र में अच्छे नहीं हो फिर।
उसके लिए NGO के लिए आप, वो एक चीज़ इवेंट की तरह होता है कि मतलब ये एक इवेंट कराना है यहाँ पर ऐसे करते हैं, या वो भी ऐसे रैंडम करते हैं?
हम्म। नहीं नहीं, इवेंट तो नहीं कहलाएगा, वो लोग भी करते हैं, बहुत सारी एनजीओज हैं बहुत अच्छा काम कर रही हैं।
मैं इवेंट इसलिए कह रहा हूँ मैं क्योंकि गोरखपुर में एक रोटी बैंक का बड़ा चला था बीच में, और कुछ कुछ गरीब बच्चों को पढ़ाने का चला था, तो उन्होंने ये था कि चलो एक हर संडे को हम लोग फिक्स कर लिए।
हाँ हाँ। अच्छा। हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
तो अब उसमें क्या होता है कि वो सारे लोग सिर्फ संडे संडे को ही एक्टिव होते हैं, बाकी दिन कुछ और कर रहे होते हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
बट आप इंडिविजुअल ऐसे करते हो कि आप जब आपके मन करेगा, जब आपको जहाँ ज़रूरत होगी, आप कितना भी टाइम लगा सकते हो, कोई टाइम लिमिट नहीं है आना जाने का कुछ ऐसा नहीं, क्योंकि ये सोशल वर्क में आई डोंट थिंक सो कि इसको एज एन जॉब और बिजनेस टाइप में आप देख सकते हो।
हाँ। हाँ। हाँ, वही चीज़। कोई टाइम हाँ। बिल्कुल नहीं। जैसे देखिए बहुत सारे लोग हैं जो जॉब भी कर रहे हैं उसके, तो वो गलत नहीं है। बहुत लोग कहते हैं कि गलत है, लेकिन मुझे लगता है गलत नहीं, इसलिए गलत नहीं है कि वो इसलिए ये कर रहे हैं कि जो उससे अर्न होगा वो फिर उसी गरीब को ही देंगे वो।
अच्छा।
सम हाँ, ये चीज़ अब अब बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अलग-अलग तरीके से उस चीज़ को सोच रहे हैं और कर रहे हैं, लेकिन बहुत ऐसे जेन्युइन लोग हैं जो उससे अर्न भी करते हैं, वो गरीब में ही लगाते हैं।
मतलब जो सैलरी मिल रही है वो सैलरी को वापस लगा देंगे।
हाँ, हाँ, गरीब में ही लगे हाँ, वापस लगा हाँ, वही, हाँ, हाँ।
हाँ, क्योंकि वो उस माइंडसेट से आते हैं कि मतलब हमको कमाना नहीं है, अगर कमाना होता तो आई डोंट थिंक सो कि वो social worker में काम की तरह करते हो।
हाँ, वही वही चीज़ तो वो चीज़ मुझे सही लगती है कि वो गलत नहीं है कि अ, बात ये है कि आप एक टाइम तक ऐसा आएगा कि आप ये सोचोगे कि कैसे अब इस चीज़ को करूँ या इस काम को कैसे और बेस्ट कर सकूँ। तो जब आपके पास कहीं न कहीं से एक अर्न भी आएगा तो आप उसको और बेटर कर पाओगे। तो वो मुझे लगता है कि वो गलत नहीं है। बहुत लोग उस पे उँगली उठाते हैं कि अरे पेज बनाया है, चाहे बनाई है तो इससे उम, पैसे मिलेंगे तो अपने रखती होगी, ये करती होगी, चाहे रखता होगा। ऐसा नहीं मुझे लगता है, क्योंकि वो भी तो इंसान है, वो तो मेहनत कर रहा है ना दिन रात अ, शायद वीडियो देखने में और उसको पूरा प्रॉपर करने में दोनों में अंतर होता है। जो जैसे मैं किसी से जाती हूँ, कनेक्ट होती हूँ, बातें करती हूँ, वो वीडियो तक देखोगे आप, एक शॉर्ट वीडियो है, मैं मेरे दो-दो घंटे, एक-एक घंटे उनके में चले जाते हैं, वो तो कोई नहीं देखता होगा ना। जो मैं मार खाती हूँ उनसे वो तो कोई नहीं देखता होगा ना।
मार खाते हो, मार खाए हो कभी?
हाँ, खाए हुए हैं। मेरी नाक कटने से एक बार बची है, मैं पत्थर भी मा, मार खाई हूँ, भाग जाती हूँ, मतलब क्योंकि मुझे उन लोगों से लगा।
नाक वाला इंसिडेंट बताओ, मतलब क्या था?
अ, एक बार मतलब गई थी ऐसे एक मतलब थी बहुत ही खतरनाक, मतलब गोरखपुर की सबसे खतरनाक पागल, मतलब लोग बोलते थे उनको।
अच्छा।
तो वो थी उम, कहाँ की, अब नेपाल साइड की शायद थी। और एक अभी बहुत अ, मतलब 3-4 साल हो गए इस केस को। तो गई मैं उनसे बात करने, बहुत सारे लोग मुझे उनके बारे में बताया, जैसे जैसे लोग जानते हैं धीरे धीरे तो कहीं कोई रहता है तो मुझे बता देता है कि वहाँ पे आप हेल्प कर दो जो भी हो पाए।
हम्म, हम्म,
तो मैं गई तो मैं बगल में बैठी तो मार के तो पहले भगा दी, मतलब पहले तो यही की, फिर दोबारा बैठी तो उनके पास एक प्लेट था, तो बहुत शौकीन सा था, उससे वैसे कि मैं नहीं पीछे हटी होती तो उस दिन मेरी नाक चली गई होती। तो ये चीज़ें होती हैं, इंसान जितना कैमरे पे देखता है उतना ही दिखता है, लेकिन रियल लाइफ में मैं क्या क्या फेस करती हूँ वो बस मैं जानती हूँ। कुछ चीज़ें होती हैं तो मैं अपनी फैमिली को भी नहीं बताती हूँ।
अच्छा।
<laughs> यहाँ पे तो मैं बोल दी, मैं तो नहीं बताती क्योंकि वो लोग डर जाएंगे।
हाँ, मतलब फिर नेक्स्ट टाइम वो आगे बोलेंगे कि कुछ हो जाएगा तो थोड़ा रिस्क फैक्टर ज़्यादा है।
हाँ, वही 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 कुछ हो जाएगा तो बहुत सारी चीज़ें थोड़ा नहीं मैं बताती हूँ कि उनको डर लगेगा कि जा रही है कुछ उसके साथ हो, और ऊपर से मैं अकेले ही जाती हूँ।
कुछ ऐसी चीज़ और बताओ अपनी जो फैमिली को पता ही बस आज बता दो।
हम्म। <laughs> ऐसे ही मतलब जाती हूँ कभी मतलब पागल कोई हाथ पकड़ ली तो छुड़ाना पड़ता है, डर खुद, हाँ मुश्किल हो जाता है।
मुश्किल है, डर भी लगता है।
वहाँ पे लोग देखते रहते हैं, लेकिन एक होता है कि कोई इसमें से आके हेल्प कर दे, कभी नहीं होता है, नहीं होता है लोग।
होता नहीं है? मान लो मतलब तो दिख जाना चाहिए कि मतलब कि कोई किसी को फिजिकली असॉल्ट कर रहा है कुछ है तो मतलब आता कोई नहीं आता है।
हम्म, हाँ नहीं आता है। आप वहाँ पे आपको लोग दस ज्ञान देंगे लेकिन आएंगे नहीं आपके पास कि अरे चलो लड़की है हेल्प कर देते हैं, कभी नहीं होगा कि कोई हेल्प कर देगा।
खुद डर जाते हैं कि भैया हमें कुछ ना कुछ कर दे।
हाँ खुद डर जाता है क्योंकि म, अ, मैं जब जाती हूँ तो लोग मुझसे पूछते हैं कि आप क्यों इनसे बात करती हो, आपका क्या मतलब कनेक्शन है, आप किसी NGO से हो।
हम्म।
जब मैं ये बता देती हूँ कि मैं नहीं NGO से हूँ तो उनको उनका क्वेश्चन और मेरे लिए हो जाता है, तब आप क्यों इनसे बात करें, हाँ इसमें बेनिफिट क्या है, फिर आप क्यों बात कर रहे हो उनसे।
आपका बेनिफिट क्या है इसमें? हम्म।
तो मैं बोलती बस एक मेरा रिश्ता है इनसे, कहीं ना कहीं मेरा रिश्ता है, शायद भगवान मुझे इसी के लिए भेजे होंगे।
हम्म। हम्म।
आ, मैं एक पहले मतलब मैं जब चार साल पहले एक NGO में काम करती थी तो वहाँ पे डीएम सर आए थे, तो उनका क्वेश्चन मेरे लिए यही था कि बेटा, मतलब उस समय मेरी उम्र कम ही थी, तो उन्होंने ये पूछा बेटा इस उम्र में लोग तो पब जाते हैं, बॉयफ्रेंड बना के घूमते हैं, आप क्यों ये काम, मतलब एक मेंटली वुमेन के साथ आप काम कर रहे हो क्यों, ऐसा भी नहीं है कि आप ख़राब दिखते हो, वो इस उम्र में इंजॉय करना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम क्या शायद भगवान ने मुझे इसीलिए भेजा होगा।
हम्म।
तो मैं, क्योंकि जहाँ मैं काम करती थी वहाँ पे मेरे अलावा एक और बस थी, उसके अलावा कोई नहीं था, कोई किसी को, क्योंकि सबको पसंद आता है कि मैं एसी में रहूँ, घूमूँ फिरूँ और अच्छे ऑफिस हों, लेकिन मेरा कभी से सपना नहीं रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मुझे ये लगा कि मेरे लिए यही लोग मेरी ऑफिस हैं, यही मेरे लिए सब कुछ है ये लोग। अब मैं अभी जो बता रही हूँ धर्मशाला, धर्मशाला के पास जो बैठती हैं वो पूरा इतना कबाड़ लेके बैठती हैं।
हम्म। हम्म।
और मैं एक दिन बात कर रही थी बैठ के, तो एक भैया जा रहे थे उधर से, उन्होंने पूछा क्यों बैठी हैं आप उनके पास में, इतना बदबू दे रहा है, मतलब अब ये लोग ऑफकोर्स हम लोग के जैसे सफाई से तो रहती नहीं है।
हम्म। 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 एग्जैक्टली।
तो हम बोले कि पता नहीं मुझे, हम यही बोलते क्योंकि मेरे पास नहीं इन सब चीज़ों का जवाब है कि मैं क्यों बैठती हूँ।
हम्म।
अब ऐसे तो दिखावे में तो नहीं बैठती होंगी ना, ऑफकोर्स कुछ रिश्ता होगा इन लोगों से मेरा तभी मैं बैठती हूँ।
एग्जैक्टली।
तो बस यही है कि मुझे अच्छा लगता है इन लोगों के साथ टाइम स्पेंड करना अपना, तो मैं जा हाँ।
चलिए होपफुली मतलब thank you very much for coming on this show और हमें रियलिटी बताने के लिए ग्राउंड पे कैसे क्या हो रहा है। होपफुली हम आगे फिर मिलेंगे और बहुत सारी बातें करेंगे। Thanks a lot.